इस वीडियो में बहुत इंटरेस्टिंग बातें करेंगे हम लोग Bengaluru Riots के बारे में। बहुत लोगों का जो पाखंड है, मैं चाहता हूँ कि उनको भी पता चले कि कितना बड़ा पाखंड है। तो देखिएगा, अच्छा लगे तो शेयर करिएगा और कोशिश करिएगा कि उन तक तो ज़रूर पहुँचे।
हिंदू भाइयों, शेर बनो, जवाब दो। ना शेर बन सको तो शेयर करो, दबा के शेयर करो।
और मुझे पता है उन पाखंडियों का रिप्लाई क्या आएगा जो मेरे पिछली पिछली वीडियोस में बहुत देर से देख रहा हूँ। मुझे कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि ये लगे कुछ लोगों का तो ये कहना है, आपको जान के हैरानी होगी कि मैंने उनको शांत करने के बजाय और कुछ भड़काने वाली बात बोली है। मैं क्या शांत करूं बस ये, और कुछ लोग कह रहे हैं कंडेम करना चाहिए, ना कि ऐसे ऐसे भाषण देना चाहिए। बताता हूँ उनको, थोड़ी देर रुक जाओ, पूरी वीडियो देख लोगे खुद ही पता चल जाएगा। खैर शुरुआत करते हैं इस न्यूज़ से कि Bengaluru riots were planned, will do asset recovery from rioters. Karnataka government ने कहा है कि यूपी का एग्जाम्पल लेते हुए हम ऐसा करेंगे। तो जिन जिन दंगाई ऐसा करने की कोशिश की है, अगर वो देख रहे हैं, उनमें से कोई भी देख रहा है, अगर कोई बच गया है, अरेस्ट नहीं हुआ, डेढ़ सौ लोगों में से वो नहीं है, तो देखो और तैयार रहो। आ, कुछ बढ़िया बढ़िया ट्वीट्स मेरे हाथ लगे हैं और मैं चाहता हूँ कि आप भी देखिए। Muslims praising Muslims for protecting our temple from Muslims, irony. खैर, दिया जलाना सांप्रदायिक है, शहर जलाना सेकुलरिज्म है। वाह वाह, ताली ताली। आ, एक और कॉन्वर्सेशन दो लोगों के बीच। मुस्लिम फ्रेंड कहता है, did you see the beauty? Me, what burning Bangalore? Muslim friend का कहना है, no, the human chain by Muslim. Me, what for? Muslim friend, to save Hindu temple. Me, save from? अब भाई अब अब तो चढ़ गया वो, कह रहा है चुप भक्त संगी इस्लामोफोबिक। अब उसके हिसाब से आ, जवाब नहीं था उसके पास, हिपोक्रेसी एक्सपोज्ड। खैर एक और ह्यूमन चेन ही देखनी है तो एक और देखिए। Chinese soldiers made human chain to protect India's border. कितने अच्छे लोग हैं। India के सेकुलरिज्म का एक सौ एकवां उदाहरण, a mob has no religion, only a human chain has. कुछ समझे दया, बढ़िया बढ़िया चीज़ें मिल जाती हैं कभी कभी आपको। तो बाकी ये जो पोस्ट्स हैं कि they show this to hide this, इसका मतलब आप समझ रहे हैं कुछ बातें।
कि जैसे अभी हम लोग बॉलीवुड के नेपोटिज्म की बात कर रहे थे, ग्रुपिज्म की बात कर रहे थे, हमारे यहाँ भी जो ग्रुप्स बने होते हैं तो एक ग्रुप जब ये कर लेता है दूसरा ग्रुप बचाने के लिए वही सब करता है, जो इसमें एग्जाम्पल दिया हुआ है कि they show this to hide this. तो इसका मतलब यही हुआ आप, और ये सब प्लान ऐसे होता है कि हम दोनों पैरेलल लेके चलेंगे ताकि एक चीज़ को एक आदमी किस हद तक काउंटर करेगा, किस हद तक उस चीज़ को क्वेश्चन करेगा, हम दूसरे चीज़ को बार बार बीच में ले आएंगे। अभी तक तो मैंने आ, किसी बड़े चैनल पे जहाँ पे डिबेट्स होती है उन लोगों की मार ली जाती है, मैंने अभी तक उस चैनल पर डिबेट नहीं देखी है। तो वहाँ होगा अगर, तो मैं एक्सपेक्ट यही कर रहा हूँ कि जब सवाल पूछा जाएगा कि राइट्स क्यों हुए तो जवाब यही दिया जाएगा कि देखो ह्यूमन चेन बनी थी ना, ब्यूटी को देखो, यही तो हमारी डाइवर्सिटी है, यूनिटी है, सेकुलरिज्म है, तमाम। कोई नहीं, आ, इस वीडियो का मेरा मेन पर्पज़ यही था कि आ, ये लोग जितना भी जितना भी प्लान कर लें कि एक जगह दंगा कर लेंगे, एक जगह ह्यूमन चेन बना लेंगे और बैलेंस कर देंगे, और ह्यूमन चेन को टेलीकास्ट करने के लिए हमारे अपने लोग हैं ही, और बढ़ा चढ़ा के दिखा देंगे और मीडिया में बात दब जाएगी और जनता को हम ये यकीन दिला देंगे विक्टिम कार्ड खेल खेल के कि नहीं देखो कुछ गिने चुने लोग कर रहे हैं भड़क के, तो कुछ लोग ऐसे भी हैं जो सही रास्ते पे भी हैं, तो या तो बैलेंस हो जाना चाहिए या तो ह्यूमन चेन को ज़्यादा महत्व मिलना चाहिए। तो उस हिसाब से ना मैं बताऊं तुमको एक चीज़, बहुत समझ की चीज़ है और बहुत आ, लेकिन इस बार तुमको एक नोटिस करने वाली बात लगेगी, तुम्हारी इस हिपोक्रेसी को जिस तादाद में ट्विटर पे एक बार चले जाओ, जिस तादाद में एक्सपोज किया जा रहा, जिस तादाद में टॉन्ट मारा जा रहा, जिस तादाद में तुम्हारे ऊपर मीम्स बन रहे हैं, तुम लोग को इतना एक्सपोज करके रख दिया गया है इस हरकत को कि अब कुछ भी कर लो, कुछ भी कर लो, जितना अपने आप को बचाने के लिए ह्यूमन चेन और चुतिया पे ये सब जितना बोलना है, जितना दिखाना दिखा लो, सब कुछ सामने आ गया है। और खुशी की बात तो यही है कि अब तुम लोगों का विक्टिम कार्ड नहीं चलने वाला है। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।
I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the bando.
हिंदू भाइयों शेर बनो, जवाब दो। ना शेर बन सको तो शेयर करो, दबा के शेयर करो।